Good morning friends, welcome back to my channel. मैं रानी आप सबको मेरे चैनल पे, मेरे घर पे बहुत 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 स्वागत करती हूँ। I hope आप सभी अच्छे हो, मैं भी अच्छी हूँ। ड्यूटी से आ चुकी हूँ, आते ही घर के काम में लग गई। सफाई का काम हो चुका है जो था थोड़ा बहुत, ड्यूटी जाने से पहले ही मैं ज़्यादातर करके चली जाती हूँ, फिर मैं आकर भी तो थोड़ा होता है ना, बाप बेटे थोड़ा गंदा करते हैं। और अभी नहाने के लिए पानी भर रही हूँ, क्योंकि जानते ही हो पंप से पानी नहीं उठ रहा है, लेवल एकदम नीचे चला गया है। हाँ, हमारी किस्मत अच्छी है कि कुएं का पानी पूरा नहीं सूख गया, मिल रहा है, रस्सी बाल्टी से ही हम उठा पा रहे हैं और काम कर पा रहे हैं जी। तो नहा लेते हैं, फिर मिलते हैं। अभी बैठ गई छोटी सी भूख के लिए। क्या खा रही हूँ मैं? पोहा, आम और थोड़ा सा दूध भी दिया है इसमें, दही नहीं दिया, दही रायता बनाऊंगी तो उस टाइम पर भी खाऊंगी, तो इसलिए सोचा दही नहीं दूँ और सिर्फ दूध आम के साथ ही पोहा एंजॉय करूँ। ये बहुत पसंद है मुझे और आम के टाइम ही खा पाती हूँ। आम ख़त्म, ये भी ख़त्म है ना। ओ फैन का तो जी नहा धो के तैयार होके आ गई। कैसी लग रही हूँ इस साड़ी में? बहुत दिनों बाद साड़ी पहनी है, उसके साथ ये चूड़ी, कान का मंगलसूत्र और बिंदी। आज सिंदूर, जो ड्राई सिंदूर होता है वो लगाया है। बहुत मन हुआ ऐसे सजने का, बहुत दिनों से सजना धजना हुआ नहीं, तो सोचा आज एकदम मतलब जो जो
बंगाली की तरह।
<laughs> बहू की तरह, एक बहू की तरह अच्छे से सज लेती हूँ आज। <laughs> ऐसे तो होता ही नहीं, बहुत गर्मी लगती है और स्कूल से आने के बाद मूड नहीं होता, लेकिन आज किया है मैंने, जो हो जितनी भी जल्दी हो लंच बनाने में जो भी हो, लेकिन आज मैं साड़ी पहनूंगी और ऐसे ही रील्स बनाऊंगी।
गर्मी लग रही है।
कभी कभी तो बोलो साड़ी पहन के रील्स बनाना जरूरी है, रील्स तो साड़ी में ही सबसे ज्यादा अच्छी लगती है, रोज साड़ी पहनो तो सबसे बेहतर, लेकिन होता नहीं। तो कम से कम महीने में, हफ्ते में तो एक बार पहनो, है ना। इसको गर्मी लग रही है तो चलो बाद में बात करती हूँ। तो जी रील्स बनाना कंप्लीट, अभी लंच की बारी। लंच में आज एकदम सिंपल लंच बनेगा। चावल चढ़ा दिया है, दाल पूछती हूँ पहले, आम है, दही है, रायता बनाऊंगी बेटे के लिए, और छोटी वाली मछली है फ्रिज में, अंडा भी लाया है, जो खाए वही बनेगा। क्या गिरा। और गर्मी बहुत ज़्यादा है, कभी कभी बादल आ रहे हैं फिर भाग रहे हैं, जो होगा वो पता नहीं, बारिश का और इंतज़ार करना नहीं, ऐसे ही जीना है। तो हल्का, एकदम हल्का लंच बनाऊंगी ताकि खाकर प्रॉब्लम ना हो। कल बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई थी, सब एक साथ खा लिया था, फिर जो प्रॉब्लम हुई बाप रे। तो आज एकदम सिंपल खाना बनेगा, सिंपल लंच बनेगा, आप लोगों से शेयर ज़रूर करूंगी, देखते रहो ब्लॉग। तो जी साग बन रहा है आज, और ये मैं ही बना रही हूँ। प्रीतम के पापा ने काट कूट के रेडी करके दिया था और बोला बना लो, तो वो जो ऑर्डर करते हैं वो मान्य होना होता है, मान्य करना पड़ता है, तो बोले हैं तो कर देती हूँ। और चावल चढ़ा दिया है, चलो बनते ही दूसरा काम देखती हूँ। ये देखिए प्रीतम फिर से एक पंछी लेकर आया है, कहीं मिला उसे, कहाँ मिला, कहाँ मिला बोला? रास्ते में उड़ नहीं पा रहा है ये पंछी, देखो वो पकड़ के घर लेकर आया है, नहलाया है इसे। पंछी को भी पानी मिल गया, वो भाग गया वहां से। ये देखो यहाँ पर छुप गया पानी लगते ही। उसे भी थोड़ा पानी दे दो, नहीं दोगे? <laughs> मजा आ रहा है ना ठंडा ठंडा पानी। या देखो देखो। तो जी लंच की तैयारी शुरू कर दिया था मैंने। अभी प्रीतम के पापा लगे हैं और छोटी वाली मछली प्रीतम के पापा बनाएंगे। ये मछली फ्राई किया हुई फ्रिज में था, थोड़ी सी है, ज़्यादा नहीं है। आलू के साथ एक करी बनेगी। और दाल मैंने चावल के अंदर ही दे दिया था, दाल भी बनेगी। दाल बनेगी अंडे के साथ। मैंने सोचा था कोई सब्जी अगर हो घर पे तो वो उसके साथ बनाए या टमाटर दाल बनाए, लेकिन फिर सोचा अंडा बनना ही है तो दाल के साथ ही बना लेते। बहुत दिनों से खाना नहीं हुआ है। ये हमारा बहुत ही फेवरेट आइटम है अंडा दाल।
मुझे तो बहुत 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 ज़्यादा पसंद है। ये जल्दी बनता है और ये अगर बने तो इसके साथ थोड़ा सलाद ले लो बस, और कुछ नहीं चाहिए, आपका खाना कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन ऐसा होता नहीं हमारे घर में, और भी आइटम बनाने पड़ते हैं। तो मछली बन रही है, देख रही हो, ये जो रिच बना रहे इसे बाप रे इमली भी डाला है बहुत सारा। मैं तो नहीं खा पाऊँगी, एक आलू फ्राई किया हुआ ही खा लेती हूँ, बहुत अच्छा लगता है ना। और ये मछली फिर से फ्राई किया है प्रीतम के पापा ने, तो वो भी एक दो खा लेती हूँ। फिर खाने के समय ये खाऊं या ना खाऊं कोई बात नहीं, क्योंकि बहुत सारा इमली डाला है, मिर्च डाला है, खाना ही मुश्किल है। और दाल को अच्छे उठ रहे हैं तभी तो स्वाद आएगा ना।
पेंडे बॉयल हो चुके हैं, छिलका उतारना है। प्रीतम फोन देख रहा है, पढ़ाई वढ़ाई छोड़कर सुबह से पढ़ लिया है, तो अभी बार बार बोलोगे तो बच्चा गुस्सा हो जाएगा। और ये फैन चल रहा है एकदम, बात करना ही मुश्किल। ये देखो अंडा ठंडा होने के लिए रख दिया है, अभी छिलका उतार देती हूँ, अंडा दाल बनेगा टेस्टी टेस्टी।
तो जी अभी रायता बना रही हूँ माँ बेटे के लिए। प्रीतम के पापा तो नहीं खाते, बहुत ही कम खाते हैं। अगर बिरयानी बने तब थोड़ा सा लेते हैं, नहीं तो नहीं खाते। माँ बेटे ही खाएंगे। इस गर्मी में इससे बेहतर क्या हो सकता है, जो भी खाना बने लेकिन रायता हो जाए तो बात बन जाती है। और मेरा बच्चा इससे खा भी लेता है आराम से, कोई झंझट नहीं करता, तो इसलिए बना रही हूँ, अभी फ्रिज में रख देती हूँ।
तो ये दिन में रात करके बैठे हैं हम। अभी मैंने लाइट जलाई आप लोगों से बातें करने के लिए, नहीं तो लाइट बंद करके, दरवाज़ा खिड़की बंद करके हम लोग घर पे बैठे हैं, क्योंकि बाहर निकलना नामुमकिन। और प्रीतम के पापा दाल को छौंका लगा रहे हैं, प्रीतम की तो बल्ले बल्ले नहा कर ये देखो फोन लेकर बैठा है। और दाल को छौंका लगाते ही हम खाने बैठ जाएंगे, क्योंकि लंच टाइम तो ऐसे ही निकल गया है। रील्स बनाते बनाते <laughs> बहुत टाइम हो गया था, फिर भी दोनों ने मिलके किया है तो हो गया जी। अभी दाल को छौंका लगाते ही पूरा तैयार सजा के बैठ जाएंगे। भूख भी लगी है जोरों की, टाइम हो गया तो भूख तो लगेगी ना, पेट क्या मानेगा कि तुम रील्स बना रही थी बोलो। इसलिए साड़ी वाड़ी पहन के बनाना छोड़ ही दिया है, बहुत टाइम चला जाता है, लेकिन आज ज़बरदस्त मन हुआ। तो चलो अभी खाना वाना सब सेट करके फिर आप लोगों को लास्ट में एक बार दिखा देती हूँ।
तो जी लास्ट फिनिशिंग चल रहा है, प्रीतम के पापा दाल को छौंका लगा रहे हैं। दाल को छौंका लगाते ही खाना कंप्लीट, आज का लंच कंप्लीट। आज का लंच है गर्मी स्पेशल लंच, क्योंकि जो खाना बना है ये सेहत के लिए भी बहुत ही अच्छी है, स्वाद में भी अच्छी है और जल्दी हजम होने वाला ही भी है, क्योंकि अंडा दाल एकदम ही सिंपल, मछली जो बनी है वो भी सिंपल। हाँ, मिर्च थोड़ा उन्होंने डाला है, अगर मिर्च ना डाला तो एकदम ही सिंपल छोटी वाली मछली सेहत के लिए गर्मियों में खाने के लिए बहुत अच्छी होती है। उसमें कैल्शियम भी बहुत सारा होता है। तो गर्मी में ना बड़ी जो चर्बी वाली मछली, बड़ी मछली खाना बहुत मुश्किल हो जाता है, मतलब हजम करना बहुत मुश्किल हो जाता है, आपको बहुत प्रॉब्लम होती है अंदर से। लेकिन छोटी मछली एकदम परफेक्ट है। और उसके साथ रायता, वो भी आपको गर्मी में ही पसंद आएगा ना, आपको सर्दी में रायता उतना अच्छा नहीं लगेगा। तो आज का लंच जो है वो गर्मी स्पेशल लंच है। चलो अंडा डालते ही दाल तैयार। ये देखो दाल बन चुका है पूरा एकदम, सब लेकर मैं बैठ गई सजा कर। दाल को देखने से ही क्या लग रहा है, खा जाओ। ओहो, ये मेरा मतलब ना बहुत फेवरेट है ये मेरा। और ये रहा मछली प्रीतम के पापा के हिसाब से बनाया हुआ, और ये साग और रायता। और साग तो बोलना भूल ही गई, साग तो हर मौसम में खाना ज़रूरी है और आम तो सिर्फ गर्मी में ही मिलेगा, इसलिए मैं बोल रही हूँ आज का जो लंच है एकदम गर्मी स्पेशल लंच है। और क्या जी, चलो दोनों को बुलाती हूँ, फिर खाने बैठ जाती हूँ।
तो जी चलो अभी खाना खा लेते हैं, दोनों को बुलाती हूँ, दोनों अंदर बैठे हैं फोन देख रहे हैं, फिर दोनों को बुलाकर खाना खा लेते हैं, फिर थोड़ी देर रेस्ट, फिर शाम को मिलूंगी। और क्या, आज तो एकदम सिंपल लंच, नींद अच्छी सी आएगी। ज़्यादा रिच खाओ तो नींद नहीं आती, मुझे तो ठीक से एकदम नींद नहीं आती, ऐसा जलन करता है गला, पेट सब जलता है जैसे। और सिंपल खाओ तो एकदम अच्छी सी नींद। और क्या जी, तो चलो शाम को मिलूंगी एकदम। गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आ गई आप लोगों से मिलने। हालत देख ही रहे हो, बिजली गायब और मैं मंजुलिका बन गई, सो ही रही थी, कुछ नहीं किया है, काजल वाजल सब जैसे तैसा ही है। तो देखने में तो भयानक लग रहा है मुझे, चिपचिपा चेहरा, बहुत गर्मी है और बिजली गायब। प्रीतम आ गया है ट्यूशन से, लेकिन पता नहीं फिर से इस अंधेरे में कहाँ चला गया। ये बच्चे का मतलब मैं क्या करूँ इस बच्चे का, मुझे पता नहीं, हर वक्त मुझे टेंशन देता है। ट्यूशन से आ गए, अब घर में थोड़ी देर बैठो, बिजली आए तब जाना इधर उधर। 7:30 बज रहा है और पता नहीं इस अंधेरे में कहाँ गया है। चलो उसे देखती हूँ, फिर आप लोगों से बातें करती हूँ। तो जी अभी तक बैठी हूँ, प्रीतम को ढूंढ कर लाई मैं। ये देखो प्रीतम, तो पास में एक आंटी के घर जाता है ना, वो दीदी के घर जाता है, वही गप्पे लड़ा रहा था, तो ढूंढ कर आई मैं। और अभी तक बिजली नहीं आई, घर में घुसा नहीं जा रहा है, बाहर भी पसीना पसीना हालत देखो, ये देखो बहुत बुरी हालत में है हम, बारिश का नामो निशान नहीं। और ये कीर्तन चल रहा है तो मैं वॉइस भी नहीं दे पा रही हूँ।
हालत बहुत खराब। कीर्तन मतलब अगर बिजली रहती तो घर के अंदर दे देती, दरवाजा खिड़की बंद करके, तो एडिट भी नहीं हो पा रही है मुझसे, ऐसे ही बैठी हूँ, क्या करे बोलो। तो चलो आज का वीडियो मैं ही पेन करती हूँ। आप लोगों को अगर मेरी वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और कमेंट्स कर देना, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जो लोग नए हो, और बेल आइकन को टंग से दबा देना।
और अगर आप ये देखो मेरा पंछी, बच्चा पंछी बच्चा, ये देखो, हाय कर दो, हाय, आप कैसे हैं?
<laughs> बच्चा पंछी बच्चा उठ नहीं पा रहा है, उड़ नहीं पा रहा है। उसकी मम्मी आई थी शाम को मिलने, मिल के गई, खाना देकर गई, फिर उड़ गई।
वीडियो किया तुमने? वीडियो किया?
नहीं, मुझे डर लग रहा था। किचन मिचन करते करते दोनों माँ बच्चे में बातें हुई, फिर चली गई माँ। और शायद कल आएगी फिर से मिलने, उड़ नहीं पा रही है तो रह जाए हमारे यहाँ पर, जब उड़ पाएगी तब चली जाएगी, है ना। तो चलो टाटा, आज के लिए टाटा।